A very happy and energetic day to all of you. मैं Shiv Pandey आप सभी लोगों का अपने चैनल पे स्वागत करता हूं। Striking Thoughts by Bruce Lee, a very powerful book, क्योंकि इस बुक में लाइफ से रिलेटेड बहुत डीपर विजडम इंक्लूड किए गए हैं और इसीलिए मैंने ये कमिट किया हुआ है कि मैं आप सभी लोगों तक इस बुक के जो डीपर विजडम है आसान लैंग्वेज में पहुंचाऊं। अभी तक मैंने 5 चैप्टर कवर कर दिए हैं और अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके सारे वीडियोस को देखो, because ये वीडियोस आपके लिए बहुत बहुत वैल्यूएबल होंगे। आज की इस वीडियो में मैं 6th, 7th और 8th chapter cover करने जा रहा हूं। So let's move forward. So this is chapter number 6 and the name of this chapter is reality. आखिर रियलिटी क्या है? आप किसको रियल मानोगे? सत्य क्या है? ट्रुथ क्या है? इसके बारे में Bruce Lee डिफाइन करने की कोशिश करते हैं और अगेन ये काफ़ी डीपर कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा इसको हम समझने की कोशिश करेंगे ठहर ठहर के, रुक रुक के। सबसे पहले मैं कवर कर देता हूँ इस चैप्टर में Bruce Lee ने क्या बोला हुआ है रियलिटी को डिफाइन करने के लिए। वो कहते हैं matter and energy are one, right. ये एक साइंस का कॉन्सेप्ट है, आपने देखा भी होगा, आपने अगर साइंस पढ़ा है तो समझ रहे हो कि जो भी चीज़ें जो दिखाई दे रही हैं यूनिवर्स में एग्जिस्ट करती हैं, उसके कोर में क्या बैठा हुआ है? एनर्जी बैठा हुआ है। और साइंटिस्ट निकोला टेस्ला ने भी बोला हुआ है कि if you want to understand the universe then you have to understand this universe in the form of vibration, frequency and energy. मैं और आप जो भी बोल रहे हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जितने भी मैटर यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं my dear friends, उन सभी के कोर में एक एनर्जी है और वही रियलिटी है, राइट। फिर आगे बोलते हैं nothingness is a form of process. See, हमारे साइंटिस्ट क्या कर रहे हैं, मैटर को पूरी तरीके से उसको ब्रेक कर रहे हैं, राइट। सबसे पहले है मॉलिक्यूल, फिर एटम, फिर उसके बाद उन एटम को भी ब्रेक करते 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 उस सब अल्टीमेट मैटर पे पहुंचना चाहते हैं। लेकिन एक्चुअली में साइंटिस्ट वहां तक जब जब भी पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, उनको पता चल रहा है कि वो एक एनर्जी को देख रहे हैं, वहां पे कुछ हैपनिंग हो रही है। नथिंगनेस मतलब जब उनको डिफाइन करना पड़ रहा है साइंटिस्ट को, तो उसको डिफाइन करने में वो असमर्थ हैं। They are not being successful to define that ultimate atom, and that's why they are saying that nothingness. Nothingness का मतलब ये नहीं है कि वहां पे कुछ है नहीं, वहां पे कुछ हैपनिंग हो रही है, कुछ प्रोसेस है, कुछ वाइब्रेशन है, कुछ मूवमेंट है, और उसी का नाम नथिंगनेस दे दिया क्योंकि उस चीज़ को डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं।
तो रियलिटी यही है कि आप जो भी चीज़ देख रहे हो ना, वो सब कुछ नथिंगनेस से बाहर निकला हुआ है। This is the reality. यहां पे एक bruce lee बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं, is versus should, what is and what should be. देखिए, what is and what should be, आखिर ये बात क्यों कह रहे हैं? जो एक्चुअली में रियलिटी है, जो ट्रुथ है, वो है what is and what should be. ये आपका माइंड कहता है कि मैं जो चीज देख रहा हूं वो मेरे माइंड के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, what should be. And reality is, reality जो है वो है, वो आपके माइंड से या किसी दूसरे के माइंड से, किसी दूसरे के थॉट से चेंज नहीं हो सकता है। That is the reality, right? So reality is very powerful. What is and what should be. Dear friends, जब भी आपको रियलिटी समझना है ना, तो what should be का जो कॉन्सेप्ट है, जो आपका माइंड आपको बताता है, उसको ड्रॉप करना पड़ेगा। Then you will reach to the reality, to ultimate reality. यहां पे bruce lee कहते हैं what is more important than what should be. जो रियलिटी है, जो एक्चुअली में जो डिस्टॉर्ट नहीं हो सकता, जिसको आप कितना भी मर्जी आप उसको चेंज करना चाहो अपने माइंड के कॉन्सेप्ट से, जो है वो है, राइट? जैसे अगर मैं आपसे ये कहूं कि फायर, उसके अंदर एक एनर्जी होती है, उसके अंदर एक हीट होता है, राइट? आप उसको कितना भी माइंड से, अपने कॉन्सेप्ट से उसको चेंज करने की कोशिश करो, जो उसका रियल नेचर है, जो रियलिटी है, वो चेंज नहीं होगा। एयर है, एयर फ्लो करेगी, उसकी रियलिटी को आप चेंज नहीं कर सकते हो, राइट? अगर वाटर है, वाटर फ्लो करेगा, उसके अंदर शीतलता होती है, उसके अंदर ठंड होती है, राइट? तो वो सारी चीज़ें रियलिटी है, जो ट्रू नेचर है, उसको आप कितना भी मेंटल कॉन्सेप्ट दे दो, what should be, ऐसा चेंज नहीं हो सकता है। तो what is more important than what should be, right? So हाँ, यहाँ पे bruce lee ये भी कहते हैं what it is our nature. क्या नेचर होता है? Too many people are looking at what is from a position of thinking what should be. कितने सारे लोग ऐसे होते हैं जो एक्चुअली में जो रियलिटी है ना, उस रियलिटी को उस पोजीशन से देखते हैं, और उस पोजीशन का नाम है what should be. मतलब अपने मेंटल कॉन्सेप्ट से देखते हैं रियलिटी को कि ये आम है और आम मीठा होगा, खट्टा होगा, राइट? आम थोड़ा सा पसंद नहीं आएगा, ये सब मेंटल कॉन्सेप्ट है और उस मेंटल कॉन्सेप्ट से आप सारी चीज़ों को जज करते हो। तो यहाँ पे what should be हो गया ना, और रियलिटी कुछ दूसरी है। आप इस वीडियो को देख रहे हो, वीडियो को देखने के बाद इसके डेकोरेशन से, इसके एडिटिंग से आप जज कर लेते हो, और एक्चुअली में रियलिटी कुछ दूसरी है।
आपने एक पहला वीडियो देखा है, उसके बेसिस पे आप इस वीडियो को भी जज कर लोगे, इसके कॉन्सेप्ट को जज कर लोगे। तो हम करते क्या हैं, हम यही करते हैं कि रियलिटी से दूर हो जाते हैं जब जब अपने मेंटल कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करोगे। What is very very important than what should be. तो what should be को हटाओ और रियलिटी के पास जाना है तो अल्टीमेटली एकदम फ्री होकर जाओ, कोई भी मेंटल कॉन्सेप्ट न रहे तो आप रियलिटी तक पहुंच सकते हो। इसी को लेकर यहाँ पे समझाने की कोशिश करते हैं, there is no method to reality. Bruce Lee कहते हैं कि अगर रियलिटी को जानना है ना तो उसका कोई मेथड नहीं है। रियलिटी अपने आप में कंप्लीट है, उसको आप डिस्टॉर्ट नहीं कर सकते हो। बस अगर रियलिटी को जानना है तो केवल और केवल मेंटल कॉन्सेप्ट को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। और इसी बात को यहाँ पे एक्सप्लेन भी कर रहे हैं bruce lee. कहते हैं matter and the need for security. ये कह रहे हैं कि मैटर को डिफाइन करना है ना, तो हम लोग क्या करते हैं कि जो साइंटिस्ट हैं वो अपने सिक्योरिटी के लिए, अपने डेफिनेशन के लिए उसको नाम दे दिया हुआ है नथिंगनेस। कि हम जब जब इसको मैटर को और डीपर ब्रेक कर रहे हैं तो वहाँ पे कुछ मिल नहीं रहा है। तो वहाँ पे मिलता क्या है? मिलता ये है, जो रियलिटी है वो है एक मूवमेंट, एक हैपनिंग हो रही है, ऑटोमेटिकली कुछ ना कुछ फ्लो हो रहा है और एक प्रोसेस है जिसको फ्लो फ्लक्स बोलते हैं, राइट। अगर आपको रियलिटी जानना है तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको ब्रूस कहते हैं calm your mind to really see. अपने माइंड को पूरी तरीके से शांत कर दो। मतलब क्या हुआ, थॉटलेस होना पड़ेगा। जो भी आपने मेंटल कॉन्सेप्ट डेवलप किया हुआ है, जो भी आपने मेमोरी में भर रखा हुआ है ना, उसको ड्रॉप करना पड़ेगा, तब जाकर आप रियलिटी को देख पाओगे। फॉर एग्जाम्पल, आप कल ऑफिस में जाते हो और आपके बॉस के साथ कुछ अनबन हो जाती है और आपने एक मेमोरी अपने मेंटल कॉन्सेप्ट में डेवलप कर लिया हुआ है और फिर उसके बाद कल के दिन जाते हो और उसी बॉस के साथ आपको काम करना पड़ता है। अब क्या करोगे, आपने जो मेंटल कॉन्सेप्ट बनाया हुआ था, जो मेमोरी बनाई हुई थी, आज बॉस आपका कितना भी अप्रिशिएट करे, आपके साथ पूरे एक ट्रू इंटेंट से काम करे, लेकिन क्योंकि आपके अंदर वो मेमोरी बैठी हुई है तो आप उसी मेमोरी से सारी चीज़ों को गवर्न करोगे, आप उसी मेमोरी ड्रिवन हो जाओगे और फिर रियलिटी से दूर हो जाते हो। इसीलिए ब्रूस कहते हैं कि जब भी आपको रियलिटी देखनी है ना, रियलिटी के नज़दीक जाना है, तो आपको सारे मेंटल कॉन्सेप्ट दूर करने पड़ेंगे, उसको ड्रॉप करना पड़ेगा। और इसीलिए पिछले वाले जो चैप्टर में जिसमें मैंने नाउ की बात की हुई है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को जल्दी से जल्दी देखो। उसमें यह बताया हुआ है कि आपको हमेशा ही प्रेजेंट मोमेंट में रहना चाहिए, क्योंकि प्रेजेंट मोमेंट में जब रहते हो तो आप ट्रुथ के नज़दीक रहते हो, रियलिटी के नज़दीक रहते हो। तो प्रेजेंट मोमेंट में रहने का मतलब यही है कि आपको पास्ट और फ्यूचर में नहीं रहना पड़ेगा, मेंटल कॉन्सेप्ट को ड्रॉप करना पड़ेगा, and then you will flow in the now, right? और फिर आप रियलिटी में रहोगे। फिर ये कहते हैं remove the dirt of preconceived opinion. वही मैंने आपको बात किया कि रियलिटी अगर देखना है तो सारे प्री कंसीव्ड जितने भी ओपिनियंस आपने डेवलप किए हुए हैं, जो भी मेमोरी आपने बना रखी है, उसको आपको ड्रॉप करना पड़ेगा my dear friend. Conditioning obstructs our view of reality. अगर रियलिटी है ना, सी अगर मैंने मतलब एक हरा चश्मा पहन रखा हुआ है तो मुझे सारी चीज़ें हरी हरी नज़र दिखाई देगी, जबकि रियलिटी कुछ और है, राइट? तो अगर आपको रियलिटी देखनी है ना तो वो चश्मा, जो कलरफुल चश्मा आपने पहन रखा है, जिसको मैं बोलता हूँ कंडीशनिंग वाला चश्मा या कंडीशन्ड ग्लास, उसको आपको उतारना पड़ेगा, मेमोरी को ड्रॉप करना पड़ेगा, तब आप रियलिटी को देख पाओगे। और इसके लिए आपको प्रेजेंट मोमेंट में रहना पड़ेगा। Reality is apparent when one ceases to compare. जब भी आप कंपैरिजन बंद कर दोगे, सी कंपैरिजन किसका काम है? कंपैरिजन काम है आपके माइंड का, आपके मेंटल कॉन्सेप्ट का। मेंटल कॉन्सेप्ट जो होता है, जो माइंड होता है, वो हमेशा ही कंपेयर करता है। कल मैंने इसके साथ कल इस व्यक्ति ने मेरे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया था, he has not done a good behaviour to me, तो इसलिए आज भी ऐसा व्यवहार नहीं करेगा, वो मेरे लिए अच्छा नहीं हो सकता। ये सारी कंडीशनिंग है ना, इसी कंडीशनिंग से आप रियलिटी से दूर हो जाते हो। इसलिए आपको सारी कंडीशनिंग को ड्रॉप करना पड़ेगा और तब रियलिटी ऑटोमेटिकली अपरेंट हो जाएंगी। Reality is being itself. Reality है क्या? रियलिटी ये है कि जो जैसा है वैसा ही उसको आप देखो, उसको एक्सेप्ट करो। और ये तभी पॉसिबल होगा जब आप अपने प्री कंसीव्ड नोशंस को दूर करोगे, उसको ड्रॉप करोगे, राइट? विपासना मेडिटेशन में आपको यही सिखाया जाता है कि आपको अपने सारे मेमोरीज को ड्रॉप करना पड़ेगा, जो जैसा है एज it is उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, वही रियलिटी है। अब आखिर इस चैप्टर से आपको फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा कि अगर आप लिटरली अपने लाइफ में कुछ बेहतरीन करना चाहते हो तो आपको जो जितने भी सारे रियलिटी हैं उसी को फेस करना पड़ेगा ना। सी अगर मैं आपसे ये कहूं कि आपके सामने शेर खड़ा हुआ है लेकिन आपको ऐसा लग रहा है बिल्ली खड़ी हुई है, कैट खड़ा हुआ है, तो क्या आपको वो शेर नुकसान नहीं पहुंचा सकता है? क्योंकि आप तो उस शेर के साथ बिल्ली की तरह ट्रीट करोगे, कैट की तरह ट्रीट करोगे, तो आप रियलिटी से दूर हो गए नहीं हो गए। इसीलिए अगर आपको लाइफ में ग्रो करना है, लाइफ में सक्सेसफुल होना है, तो आपको रियलिटी के साथ अपने आप को रखना पड़ेगा। जो जैसी चीज़ें हैं उसको देखना पड़ेगा, चाहे वो आपके प्रोफेशनल लाइफ में हो चाहे पर्सनल लाइफ में हो। आप इमेजिनेशन में नहीं जी सकते हो, आप रियलिटी से दूर नहीं भाग सकते हो। अगर आपके सामने घर में आग लगी हुई है तो आप ऐसा नहीं कह सकते हो ना कि नहीं नहीं ये तो ऑटोमेटिकली ठंडा हो जाएगा। उसके लिए आपको एक्शन लेना पड़ेगा। It will happen only and only when you are actually ready to accept the reality, ready to embrace the truth, and then your life will be completely transformed.
So this was the chapter number 6। अब मैं आगे बात करता हूं चैप्टर नंबर 7। चैप्टर नंबर 7 का नाम है the laws, और इस लॉज में bruce lee ने कुछ इंपॉर्टेंट नियम के बारे में बताया हुआ है। मैं इसको जल्दी से कवर करता हूं। सबसे पहला लॉ है law of self will. Bruce Lee कहते हैं कि इस लॉ को मैं खुद से अप्लाई करता हूं अपने लाइफ में। उन्होंने कहा हुआ है, a self willed man obeys a different law, the one law I too hold absolutely sacred, and that is the human law in himself, his own individual will. See, ये जो सेल्फ will है ना, ये सेल्फ will का मतलब ये नहीं है कि मैं अपने ईगो से जो मेरा will generate होता है वही सेल्फ will हो गया और उसी को लॉ मैंने बना लिया। क्योंकि अगर ईगो से जनरेट हो रहा है सेल्फ will, तो हर एक व्यक्तियों का अपना अपना एक विल होगा और उसी से लोग अपने आप को ड्राइव करेंगे, जनरेट करेंगे। और एक्चुअली में यही होता ही है। लोग कहते हैं this is my will, this is my will and I am actually operating myself with my will. नहीं, सेल्फ will का मतलब होता है realised self will. Realise self will का मतलब क्या होता है? जो यूनिवर्सल लॉ है जिसको आपने रियलाइज किया हुआ है, उस universal law, that is the human law, इस ह्यूमन बॉडी के अंदर जो यूनिवर्सल लॉ एक्ट कर रहा है उसके अकॉर्डिंग आप अपने को ड्राइव कर रहे हो। और फिर अगर आप उसके अकॉर्डिंग अपने आप को ड्राइव करते हो तो इसका मतलब यूनिवर्स आपको सपोर्ट करेगा और आप लाइफ को पूरी तरीके से एंजॉय करोगे, लाइफ को पूरी तरीके से जी पाओगे। This was the law of self will. इसी तरीके से law of cause and effect, आप जानते ही हो कि कोई भी अगर आपके जीवन में कोई भी घटना घट रही है, कोई भी इफेक्ट हो रहा है, उसके पीछे एक बेहतरीन कॉज होता है, एक डीपर कॉज होता है। मतलब कोई भी इवेंट बिना कॉज के हो नहीं सकती है। This is the law of cause and effect. Law of identity के बारे में बात किया हुआ है, लॉ ऑफ हार्मनी के बारे में बात किया हुआ है। हार्मनी में यहाँ पे bruce lee समझाने की कोशिश करते हैं कि आपके पास जितने भी सारे डुअलिटीज हैं, लाइक सुख और दुख, happiness and sorrow, profit and loss, day and night, death and life, जितने भी सारे डुअलिटीज हैं उसमें आप हारमोनियस रहो। और कृष्ण ने भी यही बोला हुआ है गीता में, सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो। मतलब आपको सुख हो, दुख हो, लाभ हो, हानि हो, जय हो, पराजय हो, उसमें समता बना के रखनी है। इक्वानिमस माइंड, इक्वानिमस माइंड का मतलब ये होता है कि किसी भी सिचुएशन से वो अपने माइंड की जो इक्वानिमिटी है, जो कामनेस है, उसको डिस्टर्ब न करे, राइट। समत्व योग उच्यते, जो समता वाला योग है ना उसको मेंटेन करके रखे। This is the powerful state of any human being. इसीलिए हारमोनियस बनाकर रखना है, लॉ ऑफ हार्मोनी। कोई भी अपोजिट सिचुएशन आ रही है जो आपके फेवर में नहीं हो रही है, उसमें आप हारमोनियस रहें। फिर इसी तरीके से बोलते हैं law of non interference with nature. ये बहुत पावरफुल है और bruce lee इसको बहुत ज़्यादा उन्होंने अपनी लाइफ में इस्तेमाल किया।
Bruce Lee का कहना है कि हमें नेचर के साथ ना सिंक्रोनाइज रहना चाहिए। जो एक्चुअली में जो एक्सटर्नल नेचर है, जो इंटरनल नेचर है, हम उसके अगेंस्ट में ना जाएं। जैसा हमारा नेचर है उसके अकॉर्डिंग उसको एक्सेप्ट करते हुए, उसको समझते हुए, उस नेचर के फ्लो में अगर हम फ्लो करते हैं, उसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं डालते हैं, तो हमारा जो नेविगेशन होगा उस नेचर के थ्रू, उस लाइफ के थ्रू बहुत सक्सेसफुली आसानी से आप नेविगेट कर पाओगे without any accident, without any mishappening. तो इसलिए non interference with nature, nature को समझना है, आखिर लाइफ आपको देना क्या चाहती है, आपको समझाना क्या चाहती है, वो डीपर विजडम तभी आएगा जब आप लाइफ के फ्लो में फ्लो करने की कोशिश करोगे, जब आप यूनिवर्सल लॉ को समझोगे, यूनिवर्सल नेचर को समझकर उसके अकॉर्डिंग फ्लो करोगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लॉज हैं जिसको bruce lee ने समझाया है चैप्टर 7 में। तो इस चैप्टर 7 से आपको यही समझने की कोशिश करनी है कि देखो, आपको हारमोनियस बनना है, लाभ हानि सुख दुख जय पराजय, इन सब चीज़ों में अपने आप को इक्वानिमिटी रखो, मेंटेन करो। उसके लिए आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा, अपने माइंड को समझना पड़ेगा और यूनिवर्सल लॉ के अकॉर्डिंग अपने आप को चलना पड़ेगा, जिसको हम बोलते हैं धर्मा, राइट। फिर इस तरीके से चैप्टर 8 के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे bruce lee बता रहे हैं इंटरडिपेंडेंसी, एक दूसरे के साथ डिपेंडेंसी है, और उसमें नाम लिया हुआ है डुअलिज्म वर्सेस मोनिज्म। क्या होता है, आपने देखा हुआ है कि हम जो लाइफ, जो ये संसार है, राइट, थोड़ा सा ये डीपर हो सकता है, जो आप देख रहे हो एक्सटर्नल वर्ल्ड में, वो सारी चीज़ें डुअलिटी है। डुअलिटी का मतलब क्या हो रहा है, आप हर एक चीज़ों को सेपरेट करके देख रहे हो, अलग अलग करके देख रहे हो। जैसे यहाँ पे ये देखो, एक फिंगर, दो फिंगर, मतलब यहाँ पे एक छोटी फिंगर है, ये बड़ी वाली फिंगर है। तो आपको छोटा बड़ा, अच्छा बुरा, रात और दिन, सुख और दुख, ये सब सारी चीज़ें जो एक्सपीरियंस हो रही है, that is the duality, right. मैं अच्छा हूं, आप बुरे हो, मैं मेल, कोई फीमेल, बूढ़ा, बच्चा, इस तरीके से जितनी भी सारी चीज़ें आपको इस एक्सटर्नल वर्ल्ड में दिखाई दे रही है वो डुअलिटी है। लेकिन my dear friend, ये डुअलिटी का जो आधार है वो है मोनिज्म। इसका मतलब नॉन डुअलिटी, जहां पे सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं, जहां पे सारी चीज़ें एक हो जाती हैं, वो है मोनिज्म। इसीलिए ये जो डुअलिटी है वो नॉन डुअलिटी के ऊपर डिपेंडेंट है। जैसे आप अगर एक बीज बोते हो ज़मीन के अंदर, तो बीज तो एक ही है ना, लेकिन जैसे वो फूटता है उसमें ब्रांचेस निकलते हैं, उसमें लीव्स निकलते हैं, तो वो सब सारे बाहर से जो आप चीज़ें देख रहे हो उसमें कहते हो ये सब सारी चीज़ें अलग अलग हैं, लीव्स है, फ्लावर है, ब्रांचेस हैं, ट्रंक है। लेकिन एक्चुअली में जब आप गहराई में जाओगे, जब रूट पे जाओगे, तो आपको पता चलेगा ये सब सारी चीज़ें एक बीज से ही निकली हुई है।
इसीलिए जो भी आप एक्सटर्नल वर्ल्ड में देख रहे हो उसका सारा कोर क्या है, वो है nothingness. That nothingness is actually that happening, natural happening, that vibration, that energy, जहां से सारी चीजें ऑटोमेटिकली निकल रही है, राइट। इसी को बता रहे हैं interdependency of thought and existence. Thought और एग्जिस्टेंस एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंट हैं। इसको आप अच्छी तरीके से समझ सकते हो। सी, अगर मैं एग्जिस्ट कर रहा हूं तभी तो मेरे अंदर एक थॉट है। मैं अगर एग्जिस्ट नहीं करता, if I am not there, then there is no thought that I am thinking. If I am thinking then it is naturally that I am existing. तो थिंकिंग और एग्जिस्टिंग दोनों ही एक दूसरे के साथ डिपेंडेंट हैं, राइट। तो एग्जिस्टेंस है तो थिंकिंग है। लेकिन मैं आपको यहां पे बता देना चाहता हूं, ये जो एग्जिस्टेंस है जिसको आप बोल रहे हो आई, जब अगर थिंकिंग पूरी तरीके से ड्रॉप हो जाएगी ना, पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी, तो वहां पे केवल और केवल एक नेचुरल नथिंगनेस बचेगा और वही नथिंगनेस रियलिटी है, एब्सोल्यूट रियलिटी है, वही ट्रूथ है, वही एब्सोल्यूट अवेयरनेस है। Relationship of subject and object, जब जब आप एक्सटर्नल वर्ल्ड की बात करोगे तो हमेशा ही ध्यान रखना, सब्जेक्ट तभी कंप्लीट होता है जब ऑब्जेक्ट है, या ऑब्जेक्ट तभी कंप्लीट होता है जब सब्जेक्ट है। तो ये एक दूसरे के पूरक हैं, राइट। मैं अगर किसी चीज को देख रहा हूं तो इसका मतलब there is a seer and there is a seen. Seer is not complete without seen and seen is not complete without seer. कोई देखने वाला होना चाहिए तभी तो उस सीन का इंपॉर्टेंस है, और उस अगर सीन ही नहीं है तो सीयर होने का भी इंपॉर्टेंस नहीं है। तो अगर एक्सटर्नल वर्ल्ड की मैं बात करूं तो there is absolute relationship between the object and subject. फिर इसी तरीके से यहां पे बता रहे हैं इंटरडिपेंडेंसी एंड ताओइज्म। ताओइज्म मतलब एक फिलॉसफी है जहां पे बात की जाती है यिन एंड यंग की। मतलब क्या होता है कि लाइफ में yin and yang, bad and good, दोनों ही एक दूसरे के साथ चलते रहेंगे। They are actually the polar point of one thing, right. दो अपोजिट पोलर पॉइंट है लेकिन एक ही चीज के। सुख है दुख है एक दूसरे के साथ रहेंगे, रात और दिन एक दूसरे के साथ रहेंगे, जय और पराजय, चाहे आप विन कर रहे हो चाहे लूज कर रहे हो, वो सब एक दूसरे के साथ रहेंगे और ये एक दूसरे के इंटरडिपेंडेंट रहेंगे, my dear friends. तो अगर इंटरडिपेंडेंसी का ये जो चैप्टर आपने समझा है तो यहाँ पे जो एक क्रक्स निकल कर आ रहा है, जो कोर निकल कर आ रहा है, जिसको आपको समझना है, वो ये है कि एवरीथिंग will be there. अगर आप सुख की तलाश में भाग रहे हो तो देखो दुख को भी आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर आप सक्सेस को पाना चाहते हो तो आपको फेलियर से होकर गुजरना पड़ेगा। ये एक दूसरे के डिपेंडेंट हैं।
ये एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते हैं। They are the two faces of single coin. तो इसलिए आपको समझना पड़ेगा कि इंटरडिपेंडेंसी तो रहेगी ही रहेगी। तो इसलिए आपको अपनी लाइफ में दोनों चीज़ों को एक्सेप्ट करो और फिर अपने माइंड को काम और कंपोजर बनाओ, जिससे आप सारी चीज़ों को समझ सको। और जो रियलिटी है, reality that is the core, that is the nothingness, that is the absolute awareness, the truth, उसको आप पहचान पाओ। तो इस तरीके से मैंने आपके सामने ये तीनों चैप्टर्स को कवर किया हुआ है, the reality, the laws and the interdependency. ये सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो आपको रियलिटी के नज़दीक लेकर जाएंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप दूसरों के साथ भी शेयर करो, क्योंकि उनकी लाइफ में भी एक ट्रांसफॉर्मेशन आएगा। ब्रूस ली का कॉन्सेप्ट उनको भी बदल सकता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगता है ना तो लाइक करो, कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट लिखकर शेयर करो और हाँ, इस एफर्ट को सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Till then, keep ignited yourself and keep smiling on your face. Thank you so much.